Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो गाइज जैसे कि आपको पता है हमारा नया बैच आने वाला है, that is for May and November 2025 exam के लिए, सीए के लिए एंड सीएमए के लिए जून एंड दिसंबर 2025 एग्जाम के लिए। लेकिन आपको पता रहेगा आपका जो बैच है ना, that has to be amended by the Finance Act 2024। अब फाइनेंस एक्ट 2024 है सर, फाइनेंस एक्ट 2024 तो बन चुका है ना, वो तो फेब में बजट आया था, फेब 2024 में, बट नहीं बेटा, वो जो है उसको हम इंटरिम बजट बोलते हैं जो इलेक्शन से पहले होता है, लेकिन इलेक्शन के बाद वाला जो मेन बजट आएगा, एंड गाइस आपको पता है इलेक्शन से पहले वाले बजट में कुछ अमेंडमेंट हुआ ही नहीं था, उन्होंने क्लियरली एक लाइन में बोल दिया था there is no amendment in the income tax and GST. लेकिन अभी जो बजट आने वाला है in the month of the July 2024, इसमें मेरे को ये एक्सपेक्टेड है बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं। आपने ऐसे मार्केट में सुना होगा कि शायद एफ एंड ओ है उसको कैजुअल इनकम बना सकते हैं, ऐसा भी सुना होगा कि शायद इंडिविजुअल का टैक्स रेट जो स्लैब रेट है वो 25%, 37% उसको रिड्यूस किया जा सकता है। शेयर मार्केट जो है उससे रिलेटेड काफी अमेंडमेंट्स आने के चांसेस इस बार दिख रहे हैं। और मैंने तो ये भी सुना है कि शेयर मार्केट में जो एफ एंड ओ वगैरह करते हैं वहां पे शायद टीडीएस है वो टीडीएस वाला कॉन्सेप्ट लेके आए। तो सर आपने जो बैच का डेट डाला था, पहले हमारे बैच का डेट ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई 2024 था। सर ट्वेंटी सेकेंड जुलाई क्यों डाला था? क्योंकि मेरे को एक्सपेक्टेड था कि आपका बजट है वो फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में आ जाएगा। सर आपने कैसे सोच लिया फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में आ जाएगा? क्योंकि आप देखेंगे 2019 में इलेक्शन ईयर था, 2019 में मोदी गवर्नमेंट है वो रिपीट हुई थी और उन्होंने बजट अनाउंस किया था ऑन द फिफ्थ ऑफ जुलाई 2029 को, 19 को सॉरी। सो 2019 को जो बजट था वो बजट आया था फिफ्थ जुलाई 2019 को। तो आई वॉज थिंकिंग दैट कि अगर फिफ्थ को बजट आ जाएगा तो मेरे पास सफिशिएंट अप्रॉक्स 15 डेज का टाइम रहेगा और वो 15-20 डेज में मैं क्या करूंगा, आपके लिए जितने भी अमेंडमेंट्स है, बुक को अपडेट करना एंड ऑल, वो सब हो जाएगा। लेकिन आपको पता है अभी बजट अभी तक नहीं आया जिस दिन मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। एंड बजट का एक्सपेक्टेड डेट है, क्योंकि बजट सेशन चालू हो रहा है पार्लियामेंट में फ्रॉम द ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई 2024, तो यहां पे बजट आने का जो चांसेस है दैट इज ट्वेंटी थर्ड जुलाई को है। तो ट्वेंटी थर्ड जुलाई को जो है वो बजट आएगा। तो गाइज हमको बैच थोड़ा डिले करना पड़ेगा, क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि मैं आपको पुराने वाले के हिसाब से पढ़ा लूं फिर चेंजेस करना, और छोटा सा चेंजेस होता है उसका इंपैक्ट बहुत जगह आता है। अगर टैक्स रेट चेंज हो गई तो पूरे सिलेबस में उसका इंपैक्ट आएगा, आपके पास बुक पुरानी रहेगी, सब चीजें अपडेट करनी रहेगी, हर क्वेश्चन अपडेट करना रहेगा। That I don't want. So guys I request you please cooperate on this matter, because उस आपके हाथ में भी नहीं है, मेरे हाथ में भी नहीं है, अल्टीमेटली निर्मला सीतारमण जी के हाथ में है, गवर्नमेंट के हाथ में है ये बजट वाला पार्ट।
तो सर हम क्या करेंगे सर, क्योंकि हमारा बैच अब कब चालू होगा, तो मैं बताऊं आपका बैच चालू होने वाला है मंडे फिफ्थ ऑफ अगस्त 2024 से। तो आपका डाउट ये रहेगा सर बैच हमारा लेट चालू हो रहा है तो क्या बैच हमारा डिले हो जाएगा एंडिंग में? I will try my best कि डिले ना हो। तो मैं क्या करूंगा, मैं normally Monday to Friday lecture ले रहा लेता था, मैं इस बार क्या करूंगा आपका मंडे टू सैटरडे लेक्चर ले लूंगा। तो जिससे क्या होगा ना, आपका एट नाइन डेज का जो टाइम अपना जो डिले हो रहा है, अपना जो डिले हो रहा है वो अप्रॉक्स ट्वेल्व डेज से डिले हो रहा है, तो वो मैं एडजस्ट करने की कोशिश करूंगा ऑन द सैटरडे। समटाइम ऐसा भी हो सकता है कि संडे को मैं आपको लेक्चर दे दूंगा करके, ठीक है। तो उससे क्या होगा ना कि आपका बैच जो कंप्लीशन है वो कंप्लीशन डिले ना हो, that I will try best from my side. तो आप उसके लिए बिंदास रहिए, टेंशन मत लीजिए। अब बहुत सारे बच्चों का ये भी डाउट आ रहा था कि सर आपका एग्जाम ओरिएंटेड बैच कब आ रहा है, मई नवंबर 2025 वाला। तो मैं बता दूं एग्जाम ओरिएंटेड बैच है, that will be available from the fifteenth of August 2024। तो अगर आप रेगुलर बैच लेना चाहते हैं तो रेगुलर बैच फिफ्थ अगस्त से चालू होने वाला है, एग्जाम ओरिएंटेड बैच है वो आपका फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 2024 से चालू होने वाला है। एक बात बता दूं, आपको डीटी जो पढ़ना है वो बहुत ढंग से पढ़ना है, ऐसा नहीं कि ऊपर ऊपर से पढ़ लो, नहीं। एंड मैं ये एश्योरेंस दे सकता हूं कि इंडिया में आपको बहुत अच्छे से मैं आपको डीटी पढ़ाऊंगा करके, ठीक है। मैं मेरा पूरा ट्राई करूंगा, आपको भी अपना ट्राई करना है। बिकॉज व्हाट हैपेन, मैंने ये चीज एनालाइज की है कि डीटी वाला जो कॉन्सेप्ट है ना वो आपके पेपर नंबर सिक्स में भी आ रहा है। और पेपर नंबर सिक्स की अगर मैं बात करूं तो पेपर नंबर सिक्स में आप अगर केस स्टडीज, केस सिनेरियोज देखोगे तो उसमें देयर इज अ प्रोबेबिलिटी के थर्टी परसेंट कंटेंट है वो डीटी से मिल रहा है। तो डीटी वाला पेपर है वो आपका स्ट्रांग होना चाहिए, जिससे कि आप पेपर नंबर सिक्स है उसमें भी आप एक्सेल कर सकते हैं। अब आपका डाउट ये रहेगा कि सर हमारा जो बैच डिले हो रहा है टेन ट्वेल्व डेज से, तो हमको ये टेन ट्वेल्व डेज में क्या करना चाहिए? तो मैं बताऊं, ये टेन ट्वेल्व डेज में आपको कोई दूसरा सब्जेक्ट कंप्लीट करना चाहिए। जैसे मान लो ऑडिट है वो आपका नहीं हुआ है तो प्लीज आप इसको कंप्लीट कर लीजिए, या फिर आपका जो एसपीओएम वाला पार्ट है वो एसपीओएम वाला पार्ट आप कंप्लीट कर लीजिए करके, ठीक है। देखो डीटी आईडीटी को छोड़ दीजिए, बिकॉज डीटी आईडीटी में there may be possibility, IDT तो चलो सर्कुलर नोटिफिकेशन बेस ज्यादा चलता है, बट डीटी जो है वो फाइनेंस एक्ट के बेसिस पे ज्यादा चलता है। तो मैं क्या करूंगा, जैसे ही बजट आ जाएगा ट्वेंटी थर्ड को, I will get approx time, मेरे को वहां पे टाइम मिलेगा करके, ठीक है, टेन ट्वेल्व डेज का। और जैसे ही बजट के बेसिस पे मैं मेरी बुक्स बना दूंगा। अब देखो बजट आता है उसको फाइनेंस बिल बोलते हैं, लेकिन मैंने तो अभी फाइनेंस एक्ट वर्ड यूज किया था। तो एक्ट जब बनेगा ना, अगर मान लो बहुत बार ऐसा भी होता है कि बिल में कोई चीजें अलग थी, एक्ट में कोई चीजें अलग है, तो वो जो होगी वो उसका टेक केयर मैं करूंगा, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये इलेक्शन वाले ईयर में ऐसी चीजें होती है। तो आपका बैच है वो फिफ्थ ऑफ अगस्त 2024 से चालू होने वाला है। So see you on the fifth. बाकी बिंदास रहिए, टेंशन मत लीजिए, वो डीटी का आप मेरे पे छोड़ दीजिए, टाइम पे कंप्लीट होगा, हर चीज़ अच्छे से कंप्लीट होगी। बस आप जो है जब आप डीटी कर रहे हो तो मॉर्निंग में जब थ्री आवर्स आप मुझे दे रहे हैं वो थ्री आवर्स आप मुझे देना, उसके बीच में कभी भी आप जो है वो क्या बोलते हैं उसको लाइक बंक मत करना। ऑफिस के काम वगैरह पे जा रहे हो तो रिकॉर्डेड लेक्चर हाथों हाथ देख लेना, और उसके साथ साथ में मैं जैसे ही बैच कंप्लीट करूं उसके साथ साथ में आपका बैच भी कंप्लीट होना चाहिए, ये आपका टारगेट होना चाहिए। So guys, see you on the fifth August 2024। Thanks a lot.